Hello students, welcome to my channel. चलिए तो देखो आज स्टार्ट करते हैं टॉपिक Flexible Budget. ओके, आपका अकाउंट्स का चैप्टर Flexible Budget. अब देखो ये जो चैप्टर है उसमें अभी दो या तीन दिन तक जो मैं आपको सिखाऊंगा लगभग सारा चैप्टर उसमें ही कवर हो जाता है। जो टेक्निक्स है ना वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर में। जैसे ब्रेक इवन पॉइंट में भी मैंने आपको जो टेक्निक सिखाई थी, ठीक है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, जिसके कारण काफ़ी सारे क्वेश्चन शॉर्ट टाइम और शॉर्ट टाइम के अंदर मतलब सब कुछ कवर हो सकता था, ठीक है, और जितने भी क्वेश्चन है वो डिफिकल्ट भी सॉल्व हो सकते थे उस टेक्निक से। तो वैसे यहाँ पर इसमें भी बहुत सारी टेक्निक जो है वो सिखाने वाला हूँ, ठीक है, दो तीन दिन तक। और हाँ, अभी जो Flexible Budget में मैं जो सिखाऊंगा उसमें परसेंटेज भी सीखना है, तो परसेंटेज मेहरबानी करके सीखना ही पड़ेगा यहाँ पर, और कोई ऑप्शन नहीं है। अदरवाइज फिर ये चैप्टर को छोड़ दो, क्योंकि सिर्फ बुक के क्वेश्चन सॉल्व करके आप ये नहीं बोल सकते कि ये चैप्टर हमें आ गया, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में जब ये चैप्टर पूछते हैं तो वहाँ पर परसेंटेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मतलब ये चैप्टर के अंदर कुछ भी करने से पहले तो परसेंटेज समझ में आना चाहिए, क्योंकि मेजोरिटी क्वेश्चन जब भी एग्जाम में पूछते हैं ना तो परसेंटेज ज़्यादा पूछते हैं कि इतने पर टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, फोर्टी परसेंट, ठीक है, तो ये सब थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है इस चैप्टर के अंदर। अब देखो बात करता हूँ पहले मैं Flexible Budget की। तो Flexible Budget में जब सॉल्व करना है तो सबसे पहले चार चीज़ों पे ध्यान देना है। पूरे क्वेश्चन में ये चार चीज़ पहले तो मेन है आपकी solution करने के लिए। पहला है कैपेसिटी, ओके, दूसरा है वेरिएबल कॉस्ट, जो हमने ब्रेक इवन पॉइंट में भी सीख के आए कि वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है। तीसरा है फिक्स कॉस्ट, वो भी हमने ब्रेक इवन पॉइंट में सीख लिया फिक्स कॉस्ट क्या होता है। और तीसरा जो है वो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है, semi variable cost. Semi variable cost. अब सेमी वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है, ठीक है, वो भी हम देखेंगे। ये चार चीज़ों को पहले समझना है थोड़े दिन तक तो, ठीक है। अब देखो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कैपेसिटी पर, ठीक है। चलो तो सबसे पहला टॉपिक है अपना ये, क्या लिखा है उसमें, लेवल ऑफ प्रोडक्शन। इसको बोल सकते हैं दूसरे तरीके से हम लेवल ऑफ प्रोडक्शन। ये एक तरीके से हमारा लेवल ऑफ प्रोडक्शन क्या है, लेवल ऑफ प्रोडक्शन। मतलब देखो सभी कंपनी का अगर लेवल की बात करते हैं ना तो सौ परसेंट लेवल होता है। मतलब कोई भी कंपनी अगर बोले कि हम कितना प्रोडक्शन कर सकते हैं, ठीक है, कितना प्रोडक्शन कर सकते हैं, मतलब चलो आपके पास एक मशीन है, उस मशीन की भी एक कैपेसिटी होती है ना कि वो मशीन कितना काम कर सकता है, ठीक है। ऐसा तो नहीं है वो चौबीस घंटे वो मशीन चालू रखो, ठीक है, कुछ एक कैपेसिटी होती है ना मशीन की, काम करने की एक क्षमता होती है जो मशीन काम करेगा।
तो मशीन अगर 100% काम कर सकता है, ठीक है, उससे ज़्यादा तो काम कैसे करेगा? तो कुछ भी अगर मानो कैपेसिटी की बात आती है तो वो 100% होती है। जैसे एक आदमी की भी कैपेसिटी 100% होती है, आप लोग की भी 100% कैपेसिटी, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको बोलूँ कि अभी एग्जाम नहीं आई है, ठीक है, तो आप लोग पढ़ाई करो पढ़ाई करो, तो अपनी कैपेसिटी पे काम थोड़ी करोगे। मतलब हो सके तो कोई 10% ही पढ़ता होगा दिन का, कोई 20% पढ़ता होगा, लेकिन जब एग्ज़ाम एक वीक के अंदर आने वाली हो, ऐसा मतलब न्यूज़ आ गया, तो फिर जो 7 दिन में काम होने वाला है ना वो 100% से भी ऊपर जाता है आपका, ठीक है। फिर तो एक एक दिन के अंदर एक एक बुक्स खत्म होती है। तो वो 100% कैपेसिटी जो है, वो 100% कैपेसिटी का जो काम है वो आपको क्वेश्चन के अंदर दे दिया होगा, आपको क्वेश्चन के अंदर दे दिया होगा। जैसे कि चलो आप 100% काम करोगे तो बोलेगा 50,000 यूनिट बना रहे, ठीक है, 50,000 यूनिट्स बना रहे, ऐसा आपको बोल देंगे, ठीक है। तो अभी 100% काम करके अगर 50,000 यूनिट बनाने वाले, तो अगर आप उसमें 50% ही काम करते हो तो आप कितने यूनिट बनाओगे? 100% पर अगर 50,000 बनाते तो 50,000 जो है वो, वो 100% का यूनिट है, तो आप उसका सिर्फ 50% कर दो ना, कितना काम होगा आपका? 25,000 होगा, ठीक है। तो ये पहला एक एग्जाम्पल है। मतलब देखो 100% काम आपको पता है कि 100% में कितना काम कर सकते हो, तो 100% में सौ, पचास हजार यूनिट बना सकते हो, तो 50% में कितना बना सकते हो? सीधी बात है 25,000, 25,000, ठीक है। ये तो एकदम सिंपल सा बात थी और ये तो आपको सबको पता भी है, आता भी है, लेकिन एग्जाम में और क्वेश्चन के अंदर ऐसे नहीं पूछते, वो लोग ऐसे पूछते हैं, बोले 40% कैपेसिटी पर, 40% कैपेसिटी पर हमें काम करना कितना है, तो बोलेंगे 2000 यूनिट बना रहे, कितने, 40% पे 2000 यूनिट बना रहे, ऐसा बोलेंगे, ठीक है। फिर आपको बोलेंगे 40% पे 2000 बना रहे, तो आप मतलब बताओ कि अभी आगे कितना बना सकते हैं, मतलब 100% पे कितना बना सकते हैं, 50%, मतलब आपको ऐसे पूछते रहेंगे। देखो आप पता लगाओ 50% पे कितना बनाएंगे, ठीक है। फिर आपको बोलेंगे 60% पे कितना बनाएंगे, वो पता लगाओ। फिर आपको बोलेंगे 90% काम करेंगे तो कितना बनाएंगे, वो पता लगाओ। फिर बोलेंगे 75% काम करना है तो फिर कितना यूनिट बनाना है, तो वो बताओ। मतलब पहले ये सब जानना है आपको। मेन चीज परसेंटेज ही है। ये पूरा चैप्टर ऐसा नहीं है आपने नहीं किया, ये चैप्टर आपने कॉस्टिंग में करके आया FYBcom में, बस उसका थोड़ा चेंज करके यहाँ पर आता है ये कॉन्सेप्ट में। बाकी मेन जहाँ पर मैंने देखा है कि स्टूडेंट फंसते हैं ना, वो परसेंटेज में ही फंसते हैं, वरना क्वेश्चन बहुत ईजी होता है।
तो अगर जब भी क्वेश्चन में आपको 40% कैपेसिटी का लेवल दे दिया है, मतलब 40% लेवल पे काम करोगे ना तो 2000 यूनिट बना के दे सकते हो आप। अब आपको 50 का निकालना है, 60 का निकालना है, 90 का निकालना है, 75 का निकालना है, तो क्या करोगे? तो देखो आपको जो कॉलेज में सिखाया वो आपके पास रखो, लेकिन मैं जो मेरा अप्रोच रखता हूँ ना वो सेम रखता हूँ। देखो अगर आपको कोई भी परसेंटेज पे बोले, सबसे पहले पूछा हो या नहीं पूछा हो, आप 100% का काम करो पहले, कि अगर मुझे 100% लेवल का काम करना होता 100%, तो मेरा क्या प्रोडक्शन हो सकता। 40 पे अगर 2000 है तो 100% पे कितना होगा? तो देखो 2000 को आप सीधा 40% से डिवाइड कर दो, ठीक है। आप क्या करो, ये 2000 को 40% से डिवाइड कर दो, ठीक है। और उससे क्या होगा पता है आपको, जो मिलेगा ना आंसर वो 5000 मिलेगा, और वो जो 5000 है ना वो 100% का मिल जाएगा। अब 100% का मिल गया ना, फिर तो आपको मतलब जो भी निकालना वो अपनी मर्जी से निकाल लो। देखो 100% का 5000 है तो 5000 का 50% कर दो, फिर 5000 का ही 60% कर दो, फिर 5000 का ही 90% कर दो, फिर 5000 का ही 75% कर लो, आपको सब कुछ मिलता जाएगा, ठीक है। यहाँ पर 2500 आ जाएगा, यहाँ पर 3000 आएगा, यहाँ पर 45 आ सकता है, और यहाँ पर 5000 का 75% करोगे तो 37500 आएगा। ये आप इतने यूनिट्स बनाओगे। मतलब देखो सबसे पहले आपको ये ही काम कर लेना है कि आप 5000 यूनिट पर निकाल लो, मतलब पूरा 100% काम पता लग गया ना, फिर उसका ही 50% कर सकते हो, फिर उसका ही जितना परसेंट चाहिए, 60 चाहिए तो 60 कर लो, इसका 90 चाहिए तो 90 कर लो, 75 चाहिए तो 75 कर लो, मतलब फिर तो कुछ भी करो, पहले आपको 100% का मिल जाए ना, फिर बात खत्म। ये यूनिट्स की बात कर रहा हूँ, मतलब प्रोडक्शन की, जो फैक्ट्री में यूनिट बन के बाहर आते हैं उसकी बात, ठीक है। पहला तो आपको ये काम करना है, अगर आपको कहीं पर भी क्वेश्चन में ये दिया है लेवल ऑफ प्रोडक्शन कैपेसिटी बोलेंगे उसको, ठीक है, कि एक फैक्ट्री में जो मशीन है उसकी काम करने की जो कैपेसिटी होती है वो आपको कोई भी एक लेवल का प्रोडक्शन दिया होगा तो उसको आपको पूछेंगे भाई इतने लेवल पे इतना काम कर रहे हैं तो अभी आगे के 4-5 लेवल का मतलब कितना प्रोडक्शन होगा वो बताओ, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो भी दिया है वो आप 40% का दिया तो उसको 100% कैसे बनाना वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। एक और एग्जाम्पल वापस ले लेता हूं ताकि और थोड़ा क्लियर हो जाए अगर किसी को समझ में नहीं आया तो। देखो मैं ऐसा बोलूं कि 30% काम करके अगर आप 1800 यूनिट बना रहे हो, 30% काम करके कितना यूनिट बना रहे हो, 1800।
तो 100% काम करके कितना यूनिट बना सकते हो। अब इसमें एक्चुअली देखो बताओ ना तो कैलकुलेटर की भी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए आपको, मतलब आप कैलकुलेटर को भी अगर यूज़ करते हो तो मतलब ठीक है यूज़ करो, लेकिन एक चीज़ दिख रही है, देखो यहाँ पर जीरो जीरो को मारो गोली, ये तीन का कितना है, ये तीन का कितना दिख रहा है, छः गुना दिख रहा है कि नहीं? तीन देखो, देखो जीरो जीरो मत देखो, तीन है ना उधर छः है, तो तीन उधर अथरा है, तीन का छः गुना हो रहा है ना, तो यहाँ पर सौ का भी छः गुना ही होगा, छः हजार आ जाएगा और कुछ नहीं, फिर बाद में जीरो लगा दो, ठीक है, समझे? ये एक तरीका भी है। और अगर नहीं समझ में आया तो मैंने ऊपर बताया ही है, आप क्या कर सकते हो, अठारह सौ यूनिट को थर्टी परसेंट से डिवाइड कर दो, देख लो आपको छह हजार मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, बराबर, ठीक है। तो ऐसे ही होता है, और ऊपर भी वही हो रहा है, ऊपर भी मतलब कुछ अलग नहीं था। आप देखो यहाँ पर चार था और यहाँ पर बीस है, ठीक है, चार का बीस देखो तो ये पांच गुना हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी दस का पांच गुना मतलब सौ का पांच गुना कर लो तो पचास हो गया, मतलब पाँच सौ हो गया, एक जीरो और लगा दो तो वही रेशियो बनेगा, रेशियो सेम रहता है यहाँ पर, ठीक है। तो बात रेशियो की आ गई, वो तो आपके पास कैलकुलेटर भी है तो कर सकते हो, मैंने बता दिया। ये आपका काम हुआ यहाँ पर कंप्लीट। अब यहाँ पर छह हज़ार का आपको मिल गया ना, मतलब हंड्रेड परसेंट में कितना काम होगा वो मिल गया। अभी आप इसमें से चाहे उतना परसेंट कर लो, आपको पचास पूछा तो छः हज़ार का पचास कर लो, सिक्सटी कर लो, नाइन्टी करना है, अस्सी करो, जो करना है वो फिर सिक्स थाउजेंड का कर लो, ठीक है। तो पहले तो ये कैपेसिटी लेवल पे ध्यान देना, ओके, मतलब एक काम करने की जो उनकी कैपेसिटी है, ठीक है, उसके ऊपर देखो। अब आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं सेकंड टॉपिक वेरिएबल कॉस्ट। अब वेरिएबल कॉस्ट वैसे ब्रेक इवन पॉइंट में बहुत अच्छे से समझ के आए। तो वेरिएबल कॉस्ट किसको बोलते हैं, तो जो कॉस्ट यूनिट के साथ साथ चेंज होता है वो वेरिएबल कॉस्ट होता है। जैसे कि देखो यहाँ पर है variable cost however the change over the specific period, okay, change over specific period मतलब टाइम टू टाइम चेंज भी होता है ना वो, and are associated with directly to the business activity. देखो यहाँ पर क्लियर कट लिखा है बिजनेस एक्टिविटी, एक्टिविटी का मतलब हो जाता है आपकी कैपेसिटी लेवल, ठीक है, आप जितना काम करोगे उतना वेरिएबल कॉस्ट बढ़ेगा, ठीक है। जैसे आप 50% पे 5000 यूनिट बनाते होंगे ना तो खर्चा भी 5000 जितना ही होगा, अगर 80% पे काम करोगे तो 80% जितना ही खर्चा होगा, वो उसको बोलते हैं वेरिएबल कॉस्ट, ओके। तो यहाँ पर इसीलिए उसने लिखा भी है those, those are the Based on the business performance, जितना बिजनेस ज़्यादा परफॉर्म करेगा, जितना वॉल्यूम, वॉल्यूम मतलब के यूनिट, और जितनी सर्विस ज़्यादा प्रोवाइड करोगे उतना ये एक्सपेंसेस ज़्यादा होगा। सम एग्जाम्पल भी है, जैसे डायरेक्ट मटेरियल, ये तो आपको पता भी है, मतलब डायरेक्ट मटेरियल हमने ब्रेक इवन पॉइंट में करके आए। डायरेक्ट लेबर भी मतलब वेरिएबल होता है। कमीशन ऑन सेल्स, ठीक है, कमीशन जो होता है वो सेल्स के ऊपर जो देते हुए, और भी बहुत सारे वेरिएबल है, मैं तो सिर्फ जस्ट एक एग्जाम्पल दिया है, ठीक है, दो तीन एग्जाम्पल देने की कोशिश की है यहाँ पर। पॉइंट टू बी नोटेड, यहाँ पर क्या पॉइंट ध्यान में रखना है, देखो total cost change due to change in the production unit, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। Total cost change due to change in production unit या तो capacity level, per unit cost would be fix, per unit cost same रहने वाला, वो चेंज नहीं रहता, वो सेम रहेगा। अब देखो यहाँ पर इसको समझते हैं कैसे, देखो ध्यान देना, ये इंपॉर्टेंट है। यहां से जो भी चालू करूंगा वो आपको ऊपर जो समझा है उसके साथ कनेक्शन करते करते हम आगे चलेंगे। देखो जैसे मैंने अगर ऐसा बोला कि 50% लेवल पर काम कर रहा हूं, ओके, और मैं बना रहा हूं यूनिट मेरे पाँच हजार, पाँच हजार यूनिट बना रहा हूं, ओके, और मेरा एक डायरेक्ट मटेरियल जो है ना, डायरेक्ट मटेरियल वो मेरा हो रहा है रुपीज टेन पर यूनिट, ठीक है, इतना मैंने आपको दे दिया। मतलब जो डायरेक्ट मटेरियल लगता है वो दस रुपए का लगेगा, ठीक है, दस रुपए का लगेगा, ठीक है। अब यहां पर करना क्या, तो आपको क्वेश्चन में ये पूछेंगे कि सिक्सटी परसेंट लेवल पर काम करूं तो मेरा डायरेक्ट मटेरियल कितना होगा, डायरेक्ट मटेरियल का कितना खर्चा होगा। फिर आपको ये पूछेंगे कि चलो एटी परसेंट लेवल पर काम करूं तो मेरा डायरेक्ट मटेरियल कितना होगा। फिर आपको चलो ये पूछा कि मैंने नाइन्टी परसेंट लेवल पर काम किया तो मेरा डायरेक्ट मटेरियल कितना होगा, कितना होगा। अभी तो आपका डायरेक्ट मटेरियल पचास परसेंट ही काम कर रहे हो और पाँच हज़ार यूनिट बना रहे हो, तो अभी आप दस रुपए के खर्चा कर रहे हो, मतलब आपका यहाँ पर टोटल डायरेक्ट मटेरियल कितना लेने, लगने वाला है, तो आप बोलोगे सर पाँच हज़ार यूनिट और एक यूनिट पे दस रुपये का मटेरियल लगता है, मतलब आपका कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार इंटू दस, पचास हज़ार रुपये का खर्चा हो जाता है। तो यहाँ पर अब सिक्सटी परसेंट लेवल पे क्या होगा, क्या वो पचास रहेगा? नहीं, पचास थोड़ी रहेगा। तो यहाँ पर आपको पहले वर्किंग करनी पड़ती है। मैंने आपको बताया था कि आपके पास ये चीज़ है कि पचास परसेंट पर पाँच हज़ार यूनिट बना रहे, पचास परसेंट पे कितने यूनिट बना रहे, पाँच हज़ार। तो अगर आप सौ परसेंट पे कितने यूनिट बना रहे हो वो पहले देख लो। तो सौ परसेंट पे पाँच हज़ार डिवाइड बाई पचास परसेंट कर दो तो आपको मिल जाएगा दस हज़ार। ठीक है, अब ये दस हज़ार में से आप कितने यूनिट बना रहे हो, तो देखो यहाँ पर सिक्सटी परसेंट लेवल पे काम करने का बोला तो सिक्सटी परसेंट कर देंगे तो कितने यूनिट बनेंगे, छः हज़ार। यहाँ पर बोला गया अस्सी परसेंट लेवल पे काम करेंगे तो अस्सी परसेंट करेंगे तो कितना होगा, आठ हज़ार। यहाँ पर नाइन्टी परसेंट लेवल पे पूछा है तो नाइन्टी परसेंट काम करेंगे तो यहाँ पर कितना होगा, नौ हज़ार। और फिर आप ये जितने भी यूनिट्स है उसके ऊपर टेन रुपीज़ के साथ मल्टीप्लाई कर दोगे ना, क्योंकि हमारा दस रुपये का पर यूनिट मटेरियल जाता है। अपना मटेरियल कितना जा रहा है, दस रुपये पर यूनिट का, मतलब यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड हो जाएगा, यहाँ पर एटी थाउजेंड हो जाएगा और यहाँ पर नाइन्टी थाउजेंड हो जाएगा। तो मतलब यहाँ पर डायरेक्ट मटेरियल का कॉस्ट सिक्सटी हो गया, यहाँ पर एटी हो गया और यहाँ पर नाइन्टी हो गया। ये मैंने आपको बहुत ही डीपली जाके बता दिया, ठीक है। अब आप चाहो तो यहाँ पर डायरेक्ट भी कर सकते थे, मैंने तो आपको मतलब पूरा डिटेल में जाके बताना था इसीलिए मैंने ये बताया। अब कभी-कभी क्या होता है एग्जाम में ये पाँच हज़ार यूनिट है ना वो देते नहीं है, पाँच हज़ार यूनिट देते नहीं, बोलते हैं कि पचास हज़ार का लेवल मतलब पचास परसेंट लेवल पे काम करते कुल डायरेक्ट मटेरियल का खर्चा कितना हो गया, पचास हज़ार। तो आप डायरेक्ट भी काम कर सकते हो कि पचास परसेंट पर अगर मेरा एक्सपेंस पचास हज़ार है तो सिक्सटी परसेंट पर कितना है, चेक करके देख लो, सिक्सटी थाउजेंड ही आएगा। वैसे यहाँ पर भी काम कर सकते हो, पचास परसेंट पर आपका पचास हज़ार का खर्चा है तो सिक्सटी परसेंट पर कितना है, सॉरी एटी परसेंट, यहाँ पर एटी परसेंट पर कितना है। और वैसा यहाँ पर भी काम कर सकते हो, फिफ्टी परसेंट पर पचास हज़ार था आपका एक्सपेंस तो नाइन्टी परसेंट पर कितना।
एक ही बात है, काम दोनों से चल सकता है, लेकिन मेरा पर्पस यहाँ पर ये था कि आपको ये लाइन का मतलब समझाना था कि टोटल कॉस्ट जो है ना वो चेंज होता है, ये लाइन का मतलब था। आपको यहाँ पर पता चला टोटल कॉस्ट चेंज हो रहा है। देखो पाँच हजार था, यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड हुआ, यहाँ पर एटी थाउजेंड हुआ, यहाँ पर नाइन्टी थाउजेंड हुआ, ये टोटल कॉस्ट थी, वो चेंज हुआ। किसके कारण चेंज हुआ? तो due to change in production, production unit या तो कैपेसिटी लेवल में चेंज होने से हमारा टोटल कॉस्ट चेंज हो गया। लेकिन यहाँ पर देखो जो दूसरी लाइन लिखी है, per unit cost would be fix, मतलब पर यूनिट कॉस्ट जो थी ना वो फिक्स थी, वो चेंज नहीं होगी। तो यहाँ पर पर यूनिट कॉस्ट देखोगे ना तो दस रुपये जो था ना वो तो सब में सेम रहा ना, वो थोड़ी चेंज हुआ। देखो ना दस दस रुपये सब में से, सेम रहा, एक यूनिट के पीछे दस रुपये का खर्चा होगा वो दस रुपये का ही होगा, मतलब एंड तक दस रुपये का ही होगा जब तक कोई चेंजेस का क्वेश्चन में बोला नहीं है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट मटेरियल का जो वेरिएबल कॉस्ट है उसको इस तरीके से देखा जाता है, ठीक है। चलो अब मैं आपको दूसरी चीज बताता हूं, उसमें समझो। अब एग्जाम में आपको दो तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं, या तो क्वेश्चन में यूनिट्स दे देते हैं या तो क्वेश्चन में परसेंटेज दे रखे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको बोलेंगे कुछ इस तरीके से, देखो आपको कुछ इस तरीके से बोलते हैं कि सिक्सटी परसेंट पर जो वेरिएबल कॉस्ट था ना वो रुपीज ट्वेल्व थाउजेंड था, ऐसा आपको बोलते हैं कि वेरिएबल कॉस्ट। अब कोई भी वेरिएबल कॉस्ट पकड़ लो, डायरेक्ट मटेरियल पकड़ लो, वेजेस पकड़ लो, जो भी है वो आपको बोल देंगे सिक्सटी परसेंट पे ट्वेल्व थाउजेंड हुआ। अब आप यहाँ पर फंस जाते हो कि सर सिक्सटी परसेंट पे ट्वेल्व थाउजेंड, अब यूनिट्स नहीं दिए रखा तो कैसे काम करें। तो आपको मैंने क्या बताया था कि जब भी आपको बोले कि सिक्सटी परसेंट पे इतना खर्चा है, तो अगर वो चीज़ वेरिएबल है ना, वेरिएबल, अगर वो चीज़ वेरिएबल है तो आप क्या करोगे, सिक्सटी परसेंट के जगह पर उसको निकाल दो, पहले सौ परसेंट पे कितना होगा, सौ परसेंट पे कितना होगा, सिक्सटी परसेंट पे अगर वो बारह हजार है तो सौ परसेंट पे कितना होगा, तो देखो बारह हजार डिवाइड बाय सिक्सटी परसेंट कर दोगे, ठीक है, बारह हजार डिवाइड बाय सिक्सटी परसेंट कर लोगे, मतलब बीस हजार आपका टोटल सौ परसेंट पे वेरिएबल कॉस्ट का खर्चा होगा। अब मतलब आप दस परसेंट काम करो तो आपको बीस हजार में से सिर्फ दस परसेंट जितना ही खर्चा होगा, मतलब दो हजार, ठीक है। ये आपका कैपेसिटी लेवल था।
ठीक है। उसके बाद अगर आप 20% काम करते हो तो आपको 20,000 का 20% मतलब 4,000 जितना ही खर्चा होगा। अगर आप 30% काम करते हो तो आपको 20,000 का 30% जितना ही खर्चा होगा, तो मतलब 6,000 होगा। अगर आप 40% काम करोगे तो आपको 20,000 का 40% जितना ही खर्चा होगा, मतलब 8,000 होगा। अगर 50% काम करोगे तो खर्चा भी 50% ही होगा, और अगर 60% काम करोगे तो आपको खर्चा भी वापस 12,000 ही होने वाला है। तो इसको बोलते हैं वेरिएबल कॉस्ट। इसीलिए बोलते हैं कि variable cost change due to change in क्या, कैपेसिटी लेवल, प्रोडक्शन यूनिट्स, ऐसे। मतलब जितना काम करोगे उतना वेरिएबल कॉस्ट बढ़ता जाएगा यूनिट के साथ साथ, और वो टोटल वाइज बढ़ेगा, पर यूनिट वाइज नहीं बढ़ेगा। यूनिट वाइज कभी नहीं बढ़ेगा। चलो सब वो भी समझा देता हूँ कि यूनिट वाइज नहीं बढ़ता। जैसे मतलब मैं ऐसा बोलूँ कि ये 60,000 पे, ये सिक्सटी परसेंट पे, सॉरी सिक्सटी परसेंट पे कितने यूनिट बनाते हैं, तो चलो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 60% पर हमारा जो यूनिट्स था वो 3000 यूनिट था 60% पे। तो आप उसको 100% पे कितने यूनिट बनाओगे, तो मैंने बताया है आपको उसको कैसे निकालना है। 3000 को डिवाइड कर लो 60% से, कितना आ जाएगा, 3000 को 60% से डिवाइड करोगे तो 5000। अब आप 5000 यूनिट पूरे के पूरा बना सकते हो, लेकिन आप तो यहाँ पर 10% काम कर रहे हो, तो आपके यूनिट्स कितने आएंगे मुझे बताओ, यूनिट्स कितने आएंगे, 500 ही आएंगे, ठीक है। 5000 का 10% 500, फिर 5000 का 20% 1000, फिर यहाँ पर 1500, फिर यहाँ पर 2000, यहाँ पर 2500, यहाँ पर 3000। अब आप पर यूनिट चेक करके देखो, पर यूनिट रुपीस चेक करके देखो, करो, देखो ये इसको डिवाइड करो, ये तो आपको टोटल था ना, मतलब 2000 को 500 से डिवाइड करो, देखो पर यूनिट कितना आया, 4 रुपये आया। यहाँ पर भी 4 आएगा, यहाँ पर भी 4 आएगा, यहाँ पर भी 4 आएगा, यहाँ पर भी 4 आने वाला, यहाँ पर भी 4 आएगा। पर यूनिट कभी चेंज नहीं होगा, इसीलिए लिखा है variable cost per unit same रहता है, जबकि वो टोटल में चेंज होगा due to change in production. जैसे जैसे प्रोडक्शन बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे अपना काम भी बढ़ेगा, ठीक है। तो सीधी बात है खर्चा भी बढ़ेगा, ठीक है। अब वेरिएबल कॉस्ट मतलब देखो, वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, मतलब जो मटेरियल आप अपने प्रोडक्शन में यूज करते हो। जैसे मतलब चलो एक सा, एक फॉर एग्जांपल समझा देता हूँ। जैसे मतलब एक फैक्ट्री में साड़ी साड़ी बन रही है, ठीक है, कपड़े बन रहे हैं, तो कपड़ों कपड़े को बनाने के लिए या साड़ी को बनाने के लिए जो मटेरियल चाहिए, तो जितनी साड़ी ज़्यादा बनाओगे उतने कपड़े, मतलब उसका मटेरियल भी तो ज़्यादा जाएगा ना।
तो सीधी बात है वो डायरेक्ट कॉस्ट है, मतलब वो वेरिएबल कॉस्ट है। जितनी ज़्यादा प्रोडक्शन उतना खर्चा ज़्यादा होगा। यहाँ पर चार रुपये पर यूनिट का खर्चा होता है, आप जितने यूनिट बनाओगे उतना यूनिट आपका मल्टीप्लाई होता जाएगा और मतलब आंसर आता जाएगा। तो ये आपका टोटल कॉस्ट हो गया, ये टोटल रुपीज़ हो गया और ये आपका पर यूनिट हो गया, हो गया। तो जितना काम करोगे उतना काम बढ़ता जाता है वेरिएबल कॉस्ट में, मतलब खर्चा उतना बढ़ेगा, ठीक है। अब समझते हैं फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट में क्या है देखो, fix cost are pre determined expenses, मतलब वो पहले से फिक्स हो जाता है, उसको आप कुछ नहीं कर सकते। That remaining same throughout out a specific period, मतलब कुछ स्पेसिफिक पीरियड के लिए तो वो सेम ही रहता है, ठीक है, वो चेंज नहीं होगा। Those overhead cost do not vary, ठीक है, do not vary with the output और how the business is perform. मतलब देखो उसने लिखा है कि नॉट वेरी, वेरी का मतलब वो चेंज नहीं होगा। इसका मतलब क्या होगा, वो चेंज नहीं होगा। किसके रीजन से चेंज नहीं होगा? बिजनेस के परफॉर्मेंस के हिसाब से वो चेंज नहीं होने वाला, वो सेम रहने वाला है। अब उसमें कौन से कौन से खर्चे आते हैं, तो देखो rent, telephone, insurance, employ salary, loan, ये सब उसमें आता है, लोन का पेमेंट जो होता है। और यहाँ पर पॉइंट टू बी नोटेड में क्या है, देखो इस एक पॉइंट लिखा है कि total cost doesn't change due to change in production. यहाँ पर टोटल कॉस्ट चेंज नहीं होता और यहाँ पर total amount wise cost fix रहता है। वहां पर यूनिट वाइज फिक्स रहता था, यहाँ पर अमाउंट वाइज फिक्स रहता है। अब इसका मतलब एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, रुको। अगर मैं ऐसा बोलूं, मैं सिक्सटी परसेंट काम कर रहा हूं, सिक्सटी परसेंट काम कर रहा हूं और सिक्सटी परसेंट काम करके मैंने मेरा फैक्ट्री का जो रेंट है ना वो दस हजार दे दिया महीने का, मतलब एक महीने का दस हजार रेंट दे दिया। अब मैं फैक्ट्री में काम करूं या ना करूं, अगर मैं जीरो परसेंट भी काम करूंगा ना फैक्ट्री के अंदर तो भी मुझे दस हजार का तो खर्चा हो ही चुका। अगर मैं दस परसेंट भी काम करूंगा तो मुझे खर्चा दस हजार ही होगा रेंट का। अगर मैं बीस परसेंट भी काम करूंगा तो मेरा रेंट का खर्चा दस हजार ही होने वाला है। यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ता because rent is a fix cost, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसीलिए यहां पर ऐसा नहीं करके आना कि सिक्सटी परसेंट पे टेन थाउजेंड है तो मतलब दस परसेंट पे कितना। देखो ये गलती बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं।
वो लोग ये सीधा मतलब एक ही चीज़ उनके माइंड में रहती है कि सर यहाँ पर सर ने किया था ना कि सिक्सटी परसेंट पे कितना, ठीक है, यहाँ पर सर ने किया था सिक्सटी परसेंट पे बारह हज़ार था, तो मतलब आपको पचास परसेंट पे जानना था तो आप यहाँ पर ऐसे करते हो ना, सिक्सटी परसेंट पे आपका खर्चा कितना था, बारह हज़ार था, तो सर पचास परसेंट पे कितना था, तो आपने निकाल लिया था, ये रहा दस हज़ार आया था। तो ऐसा है ना, ये चीज़ आप अप्लाई करते हो वो बात सही है, हर बार अप्लाई नहीं करके आना है, ये ओनली वेरिएबल कॉस्ट के केस में अप्लाई होता है, ठीक है। मैंने देखा हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट पहले क्या करते हैं, इसको हर एक जगह पर अप्लाई करके आते हैं, फिर बोलते हैं आके कि सर पूरा मतलब पूरा Flexible Budget का क्वेश्चन हमने राइट किया, यूनिवर्सिटी ने मार्क्स नहीं दिया, कहाँ से राइट किया, ठीक है। पेपर मंगवाते ना आरटीआई करवा के, फिर पता चलता है कि ऐसा करके आया। भाई फिक्स कॉस्ट में ऐसा नहीं करना होता है, फिक्स कॉस्ट फिक्स रहता है, उसमें कैसे मतलब फिक्स कॉस्ट भी बदलता रहता है क्या कभी? मतलब समझो एक दुकान वाले ने रेस्टोरेंट ओपन की, रेस्टोरेंट ओपन की, रेस्टोरेंट का दस हज़ार भाड़ा दे दिया। अभी रेस्टोरेंट मतलब चलो पाँच दिन के लिए बंद भी है, तो मतलब वहाँ पर कोई कैपेसिटी के हिसाब से तो काम हुआ ही नहीं, मतलब जीरो परसेंट काम हुआ यहाँ पर। तो वो दुकान का भाड़ू है वो मतलब उसको ऐसा बोलेगा कि चल पाँच दिन तेरी दुकान बंद है, तूने काम नहीं किया तो तेरा भाड़ा कम कर देता हूँ, ऐसा होता है यहाँ पर? फिक्स कॉस्ट में ऐसा होता ही नहीं है। और बहुत सारे स्टूडेंट यही गलती करते हैं, यहाँ पर भी वो चीज़ अप्लाई करते हैं, देखते ही नहीं कि ये फिक्स है या मतलब वेरिएबल, देखते ही नहीं है। पहली बात तो यही होती है। आप भले कितना भी बोलो हम राइट करके आते हैं, यूनिवर्सिटी ने मार्क्स कम दिया तो मतलब समझ लो कि आपने ही गलती की है, ठीक है, बिना वजह से तो मार्क्स कोई कम नहीं देगा, ठीक है। तो आप जितना भी प्रोडक्शन करो, थर्टी परसेंट काम करो, फोर्टी परसेंट काम करो, फिफ्टी परसेंट करो, या चलो सौ परसेंट तक कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये दस हजार का फिक्स का फिक्स रहने वाला, ठीक है, ये सब सेम रहने वाला, उसको कोई चेंज मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। दस हजार फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट को कुछ भी लेना देना नहीं है कि क्या हो रहा है, ठीक है, कितना काम हो रहा है, कितना नहीं हो रहा है, बस वो फिक्स रहेगा। और वो टोटल अमाउंट वाइज ही फिक्स रहता है, ये टोटल अमाउंट है। फिक्स कॉस्ट यूनिट में निकालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, जब तक ज़रूरत नहीं पड़ती ना तब तक नहीं निकालना, ज़रूरत नहीं पड़ती तब तक बोल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आगे चल के एक आध क्वेश्चन में निकालना भी पड़े रिक्वायरमेंट के हिसाब से, तो फिर बोलोगे सर आपने तो मना किया था, लेकिन वहां पर ज़रूरत पड़ती है, वहां पे निकालनी पड़ेगी, वो क्वेश्चन के अंदर पढ़ के पता चलेगा। तो देखो यहाँ पर दो लाइन मैंने बताई थी कि टोटल कॉस्ट डजंट चेंजेस, मतलब टोटल कॉस्ट चेंज नहीं होगा। यहाँ पर चेंज हो रहा है क्या दस हज़ार? कहीं पर भी नहीं।
ठीक है, तो प्रोडक्शन चेंजेस के कारण कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। दूसरी बात, यहाँ पर टोटल अमाउंट वाइज फिक्स रहता है और उधर यूनिट वाइज फिक्स रहता था। अब यहाँ पर देखोगे ना यूनिट वाइज चेंज हो जाएगा, यहाँ पर यूनिट वाइज कॉस्ट डिक्रीज होता है, कम होता है। और ये MCQ में पूछते हैं कि अगर फिक्स कॉस्ट अगर चेंज नहीं होता है तो जैसे जैसे कैपेसिटी लेवल बढ़ाते हैं तो पर यूनिट कॉस्ट कम होता है या बढ़ता, मतलब इंक्रीज होता है डिक्रीज होता है। ठीक है, मतलब ऐसे MCQ पूछे हैं मैंने देखे हैं कि if capacity level is increase then fix cost per unit is, तो MCQ में ऑप्शन होता है इंक्रीज डिक्रीज नो चेंज, तो इंक्रीज करके आते हैं, सोचते कैपेसिटी इंक्रीज होती है तो fix cost per unit increase होता है। अरे पर यूनिट इंक्रीज नहीं होता, आपको पता है कैपेसिटी इंक्रीज होती है ना तो fix cost per unit decrease होता है और टोटल वाइज डिक्रीज नहीं होता, सेम रहता है, कुछ भी नहीं होता। देखो दस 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 हजार सेम रहता है। और यहाँ पर अगर ऊपर वाला एग्जाम्पल कंटिन्यू करे कि सर यहाँ पर 500 यूनिट का प्रोडक्शन था, सर यहाँ पर 1000 यूनिट का, मतलब यहाँ पर यूनिट की बात करूँ मैं और ये लेवल था, तो यूनिट की बात करूँ तो यूनिट वाइज आप चेक करो इसको, 10,000 को 500 से डिवाइड करके देखो, यहाँ पर तो 0 यूनिट बनाते थे, ठीक है, तो 10,000 को 500 से डिवाइड करके देखो, यहाँ पर जो आंसर आएगा ना पर यूनिट का वो डिक्रीज होते जाएगा। देखो 10,000 डिवाइड बाई 500 करोगे ना तो एक यूनिट पे 20 रुपये खर्चा हो रहा है पहले, लेकिन आप 10,000 डिवाइड बाई 1000 करोगे तो आपको एक यूनिट के 10 रुपये खर्चा हो गया। फिर दस, दस हज़ार डिवाइड बाई 1500 करो तो और कम होगा, 6.67। तो ये भी आपको पूछते, मतलब अगर आपकी जो कैपेसिटी लेवल जो है अगर वो बढ़ता है, ठीक है, कैपेसिटी लेवल अगर बढ़ाते तो फिक्स कॉस्ट जो है ना, फिक्स कॉस्ट वो टोटल फिक्स कॉस्ट की बात करता हूं, total fix cost no changes, मतलब उसमें कुछ नहीं होता, डैश कर दूंगा। लेकिन पर यूनिट फिक्स कॉस्ट क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है। और उससे बिल्कुल उल्टा बताने की जरूरत नहीं है, फिर भी बता देता हूं, कैपेसिटी लेवल अगर डिक्रीज करता हूं, ओके, तो यहां पर तो कोई चेंजेस नहीं होता, ये बढ़ जाएगा, बिल्कुल एडवर्स इफेक्ट। और यही सेम चीज यहां पर अगर लिखनी है तो क्या लिख सकते हैं कि सर कैपेसिटी लेवल अगर मैं इंक्रीज करता हूं तो मेरा टोटल वेरिएबल कॉस्ट क्या हो जाता है, सीधी बात है इंक्रीज हो जाता है। लेकिन sir per unit variable cost में कोई फर्क पड़ेगा? नो चेंजेस। और कैपेसिटी लेवल अगर डिक्रीज होता है तो वेरिएबल कॉस्ट भी कम हो जाएगा, टोटल कम होगा, लेकिन पर यूनिट में कोई चेंजेस नहीं आएगा। ठीक है, ये MCQ मैंने देखा भी है, बहुत बार पूछा हुआ था, आप चेक कर लो। यहाँ पर भी देख सकते हो कि आप देखो यहाँ पर जैसा जैसे काम करते जाते हो जैसे वैसे आपका टोटल फिक्स कॉस्ट बढ़ता जाता है, लेकिन पर यूनिट फिक्स कॉस्ट कहाँ बढ़ रहा है, वो तो सेम रहता है। ठीक है, देखो जीता जागता उदाहरण बता के मतलब काम करवा रहा हूँ एकदम परफेक्ट वे से। और यहाँ पर आपका टोटल फिक्स कॉस्ट देखो सब जगह सेम रहता है और पर यूनिट यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है, देखो ठीक है, पर यूनिट यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है। तो देखो ये अपना काम यहाँ पर फिनिश हुआ। अब नेक्स्ट कल से फिक्स कॉस्ट को पहचानना कैसे वो सीखेंगे, वेरिएबल कॉस्ट को पहचानना कैसे वो सीखेंगे, और एक सेमी वेरिएबल कॉस्ट अपना रह गया है वो कल सीखेंगे नेक्स्ट टाइम पे। वही तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सेमी वेरिएबल कॉस्ट, उसमें ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इतना समझ के रखो, लिख के रखो। हम कल से इसके परसेंटेज और आगे के टॉपिक को कंप्लीट करते हैं।